नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, भारतीय वायुसेना और डीआरडीओ ने मिलकर एक ऐसी मिसाइल का टेस्ट कर दिया है जो दागो और भूल जाओ के सिद्धांत पर कार्य करती है। यानी कि इस मिसाइल में एक बार टारगेट लॉक हो गया तो फिर इसे बार बार नेविगेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये मिसाइल अपने आप उस दुश्मन का पीछा करके उसे तबाह कर देगी। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों, भारत ने राजस्थान में Pokhran रेंज में दुनिया के सबसे उन्नत टैंक रोधी हथियारों में से एक हेलिना गाइडेड मिसाइल सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है और anti tank guided missile Helina ने सभी मानकों को पूरा करते हुए सिमुलेटेड टैंक को ध्वस्त भी कर दिया है और इस मिसाइल को home made advance light helicopter से लॉन्च किया गया है और यह मिसाइल दागो और भूल जाओ के सिद्धांत पर कार्य करती है। वहीं यह परीक्षण रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ, सेना और वायुसेना के वैज्ञानिकों तथा अधिकारियों द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है और हेलिना मिसाइल का परीक्षण उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर से किया गया है और उसने सिमुलेटेड टैंक लक्ष्य पर सफलतापूर्वक निशाना साधा है और इस मिसाइल को इसमें लगी इंफ्रारेड इमेजिंग सीकर तकनीक गाइड करती है, जो मिसाइल के लॉन्च होने के साथ ही सक्रिय हो जाता है और यह दुनिया के बेहतरीन और अत्याधुनिक एंटी टैंक हथियारों में से एक है। इस मिसाइल का Pokhran में सफल परीक्षण के बाद अब उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर को इस मिसाइल से लैस करने के रास्ते भी अब खुल गए हैं। इस परीक्षण के समय सेनाओं के वरिष्ठ कमांडर और डीआरडीओ के वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह तथा डीआरडीओ के अध्यक्ष ने वैज्ञानिकों और सेनाओं को बेहतर तालमेल के बल पर मिली सफलता के लिए बधाई दी है। और हेलिना यानी कि dhruvastra मिसाइल 230 मीटर प्रति सेकंड की स्पीड से अपने लक्ष्य की ओर बढ़ती है। वहीं डीआरडीओ के अनुसार हेलिना एक तीसरी पीढ़ी की दागो और भूल जाओ टैंक रोधी मिसाइल प्रणाली है, जिसे आधुनिक हल्के हेलीकॉप्टर पर स्थापित किया जा रहा है। हेलिना मिसाइल हर मौसम में हमला करने में सक्षम है। 45 किलो वजनी ये मिसाइल अपने साथ 8 किलो विस्फोटक लेकर हवा से ज़मीन पर मार करने में सक्षम है। हेलिना मिसाइल को Dhruv helicopter, advance light helicopter समेत अन्य लड़ाकू हेलीकॉप्टरों में भी तैनात किया जाएगा। वहीं भारतीय सेना में इस मिसाइल संस्करण को हेलिना के नाम से जाना जाता है, जबकि भारतीय वायुसेना के संस्करण को dhruvastra कहा जाता है। वहीं इससे एक दिन पहले डीआरडीओ ने Pokhran रेगिस्तान से Pinaka MK one rocket system के उन्नत संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया और पिछले दो हफ्तों में अलग अलग रेंज के लिए 24 रॉकेट सिस्टम दागे गए थे, जिसे मैंने पिछली वाली वीडियो में बताया भी था।
अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो जाकर देख सकते हैं। अब आप लोगों का क्या कहना है डीआरडीओ की इस ध्रुवास्त्र यानी कि हेलिना मिसाइल के सफलतापूर्वक टेस्ट पर कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को दबाना ना भूलें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।